अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब। अगर आप में से अभी भी कोई परेशान है कि आपका फैमिली मेम्बर का वीज़ा एक्सटेंड नहीं हो रहा है, तो आप परेशान मत होइए। जैसा मैंने लास्ट वीडियो में बताया था कि वाया बहरीन होके आप इजीली उनका वीज़ा को एक्सटेंड कर सकते हो। जितने भी लोगों को मैंने रेफ़र करा था सबका फैमिली का वीज़ा अल्हम्दुलिल्लाह एक्सटेंड हो गया। क्योंकि अभी अगर आप jawazat जाके कराएंगे ना तो बहुत कम चांस है कि वो 90 डेज़ के लिए वीज़ा एक्सटेंड करें। ज़्यादातर लोगों का 14 डेज़ का वीज़ा एक्सटेंड हो रहा, फिर वो अपना फैमिली को यहाँ से भेज रहे हैं। लेकिन जितने भी लोगों ने अपना फैमिली को बहरीन भेजा, फिर से एंट्री दिलाई saudiarabia में, सबका 90 डेज़ का वीज़ा एक्सटेंड हो गया। और इसमें ज़्यादा समय भी नहीं लगा, बहुत स्मूथ प्रोसेस, सिर्फ एक घंटे में सबका वीज़ा एक्सटेंड हो गया। अब आप में से जो कोई भी परेशान है, अगर आप दमाम के नज़दीक एरिया में है, कोई सिटी में है, तब तो अच्छी बात है, आप इजीली दमाम आ सकते हो। कोजवे में आपको जाना है, वहाँ पे मैं आपको एक ड्राइवर का नंबर दूंगा, आप मुझे इंस्टाग्राम में मैसेज करिए, वो ड्राइवर का नंबर दूंगा। आप सीधा अपना फैमिली को लेके उनके पास जाओ। उनके पास जब आप लेके जाएंगे, वो आपका फैमिली को सिर्फ एक घंटे के लिए लेके जाएगा, कोजवे में बहरीन क्रॉस करेगा, बहरीन क्रॉस करके वहाँ से सिर्फ यू टर्न लेगा, यू टर्न लेके फिर से एंटर करेगा saudiarabia में। आप देखिएगा वीज़ा जो है एक्सटेंड हो जाएगा 90 डेज़ के लिए, विद इन 1 our, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा। अब देखिए दौर ऐसा है, बहुत लोग नेगेटिव भी सोच रहे होंगे मेरे बारे में कि मैं वो ड्राइवर को प्रमोट क्यों कर रहा हूँ। अल्लाह गवाह है, वो ड्राइवर से पर्सनली मेरा कोई कॉन्टैक्ट नहीं है, ना उस ड्राइवर को पता होगा कि यूट्यूब में कोई बंदा जो है मुझे प्रमोट कर रहा। ये मैं इसलिए कर रहा हूँ, वो ड्राइवर का बिहेवियर बहुत अच्छा है। मेरा दोस्त जो है बहुत परेशान था, उनका फैमिली का वीज़ा एक्सटेंड कराने के लिए जब हम लोग गए उनके पास, उनके ज़रिए एक घंटे में मेरा दोस्त का फैमिली का वीज़ा एक्सटेंड हो गया, जो बहुत परेशान था। हो सकता है मेरा दोस्त की तरह आप लोग भी परेशान होंगे, इसीलिए मैं आप लोगों को हेल्प कर रहा हूँ। सिर्फ आप लोग मुझे दुआ में याद रखिएगा। इंस्टाग्राम में मुझे मैसेज करिए, मैं उस बंदे का कार्ड कॉन्टैक्ट नंबर दूंगा। सीधा अपना फैमिली को लेकर आप उनके पास जाइएगा। उनके पास जाने के बाद आपको भी बहरीन जाने की ज़रूरत नहीं है, ना कोई कंपनी से पेपर लेने की ज़रूरत है। सिर्फ 45 मिनट एक घंटा आपको वेट करना है। वो आपका फैमिली मेम्बर को गाड़ी में बैठाएंगे, उनके पास परमिट है, गाड़ी है, वो ले करके जाएंगे, बहरीन बॉर्डर क्रॉस करेंगे, फिर बहरीन से यू टर्न लेके वो फिर से saudiarabia में एंटर करेंगे। बस इतना ही प्रोसेस है। फिर वो आपका फैमिली को ला करके आपको दे देंगे, आप उसी समय ऑप्शन में चेक करना, उनका वीज़ा जो है एक्सटेंड हो जाएगा। अब इसमें कितना खर्चा आएगा ये भी मैं आपको बता दे रहा हूँ। वो ड्राइवर का गाड़ी का चार्ज है 350 रियाल और उनका गाड़ी में 4 आदमी का कैपेसिटी है, एक बार में वो 4 आदमी को लेके जा सकता है। अगर मान लीजिए आप में से कोई ऐसा है जिनका सिर्फ वाइफ है, एक ही मेंबर है, उनको एक्सटेंड करवाना है, तो जब आप अपना वाइफ का कराने जाओगे ना तो वो 350 लेंगे चार्ज आपसे गाड़ी का, और 50 रियाल वो ड्राइवर का चार्ज 400, और बहरीन इंटर करने का जो वीज़ा है उसका चार्ज 50 रियाल, यानी टोटल 450 रियाल खर्चा होगा। लेकिन यहाँ पे आप लोग एक चीज़ कर सकते हो, अभी बहुत लोग परेशान हैं वीज़ा एक्सटेंड करने के लिए, सिर्फ आप ही नहीं है, तो आप एक काम करो, बाकी लोगों से भी कॉन्टैक्ट करिए। आप इसी वीडियो में कमेंट करिए और किनको एक्सटेंड करवाना है, इस तरह से और एक दो लोगों से कांटेक्ट कर लीजिए, एक साथ में 4 आदमी अपना फैमिली को भेजो। इससे क्या होगा, गाड़ी का जो खर्चा है भाड़ा का जो 350 रियाल लग रहा है वो आप लोग 3-4 आदमी आपस में शेयर कर सकते हो, क्योंकि अगर आप एक एक करके कराओगे तो आपको खर्चा ज़्यादा हो जाएगा। अगर मिलजुल के एक साथ में अपना फैमिली को भेजोगे इसमें आपका खर्चा भी कम होगा, साथ में जो फैमिली जाएंगे वो लोग भी कंफर्टेबल फील करेंगे। लेकिन एक और चीज़ ध्यान रखिएगा, जो वीज़ा स्टम्प हुआ है पासपोर्ट में, जो चिपका हुआ रहता है पासपोर्ट में, उसका वैलिडिटी 60 डेज़ से कम नहीं होना चाहिए। अगर 60 डेज़ से कम रहेगा तो फिर उनका वीज़ा एक्सटेंड नहीं होगा। ये चीज़ उस ड्राइवर ने मुझे बताई, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ। बाकी आप उनसे डायरेक्ट बात कर लीजिए, क्या क्या लगेगा नहीं लगेगा वो आपको पूरा बता देंगे। वैसे डॉक्यूमेंट्स में आपको कुछ भी नहीं लगता है, सिर्फ आप अपना फैमिली मेम्बर का पासपोर्ट लेके जाइए, उसी से काम हो जाएगा। तो इस वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रही होगी। वीडियो को शेयर करिए, अपने दोस्त को भी हेल्प करिए। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको आगे भी मिलते रहेंगे। मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में। ख्याल रखिए अपना। Thank you so much for watching.